मित्रों ये बेदान्त दर्शन क्या है ऑपर ईसमें क्यों कहा गया ब्र्म सत्यम जगत मित्या बेदान्त दर्शन को कहते हैं वो अध्यात्म के सबसे उचे दर्शन है सबसे स्रेष्ठ दर्शन है ज्यान का मार्ग है और उसमें भी जो सार्भुत बात है उसको कहते हैं ब्रह्मा सत्यम जगत मिथ्या ब्रह्मा सत्य है जगत मिथ्या है तो दो बातों को हम इसमें जानेंगे, पहले की बेदान्त क्या होता है, उसको हम अपने जीवन में कैसे अप्लाई कर सकते हैं, और दूसरी बात, कैसे हम जान सकते हैं, ये ब्रह्म ही सकते हैं, और संसार मित्या है, मित्रों, पुर्विये वांगमे में सबसे पहले बेद का उत्पादन हुआ, और चार बेद हैं, बेद कब से चलता आया, इसका हम पता लगा नहीं सकते हैं, बहुत स्रिष्टियों से पहले ये अध्यात्मिक ग्यान की परंपरा चलती आ रही होगी, और बेदों के रिशियों ने उन ग्यान की जो भी बात है, उसको एकिक्रित करने का प्रियास किया, और उससे बेद पैदा हुए, मगर बेद उस बक्त के गुगल देशा था, जैसे अब भी गुगल है, गुगल में हम सभी विशय के बारे में ग्यान पाते हैं, तो उस बक्त बहुत सारे विशय और उसके शाखा प्रशाखा पईदा नहीं हुआ था, तो उस समय में जो भी ज्ञान प्राप्त होता था, जहां से भी चाहे ज्ञान का हो, चाहे बिज्ञान का हो, चाहे धर्म का हो, चाहे कर्मकांड का हो, चाहे ब्याकरण का हो, चाहे भासा का हो, चाहे न्यायका हो सबी बात बेदों में उल्लिक की जाती थी अभी तो बहुत विशहे अलग-अलग है और उनके साखा-प्रसाखा है मगर उस वक्त बेद एक इनसाई को प्लेडिया जैसा था जहां से भी जिसने भी जो भी खोज करके आविश्कार करके ज्ञान को उत्पादन किया उसको बेद में संकलित कर देते थे इसलिए बेद सुद्धा धर्मा और अध्यात्मका शास्रही नहीं है उसमें बहुत सारे ऐसे भी शुलोक है जो कर्मकार्ण पर आधारित है बहुत ऐसे स्लोक है जो भासा ब्याकरण पर आधारित है जो नियाएं पर आधारित है तो बाद में रिशियों ने जो चार बेदों में मुख्ये मुख्ये अध्यात्म विशय के स्लोक थें, उनको एकीकरित करके उपनिषदों की रचना की, तो उपनिषद काल में ही धर्म को अध्यात्म को अलग किया गया वांग में से, तो पहले धर्म भी उसी वांग में में था, इसलिए बेद केबल धर्म की ही ग्रंत नहीं है, इसलिए कहना बेद अर्थात ज्यान बेद का अर्थ होता है जैसे अभी Google जैसे इंसाइकलोपीडिया जैसे विकीपीडिया जहां पर सभी विशेहों के बारे में लिशा जाता है तो जब उपनिशत की रठना हुई तब उपनिशतों को कहने लगे कि वो बेदांता है बेदांता का अर्था अब बेद का अंता है अब बेद की आवस्चेकता नहीं है क्योंकि बेद मोसे जो आधारभूत, सारभूत, महत्तोपुर्ण, अध्यात्म विशाइक बात है उसों क को हमने एकिक्रत कर लिया तो उपनिशतों सुद्धा ब्रह्मा विशाइक चर्चा है अध्यात्मा विशाइक चर्चा है इसलिए उपनिशतों को बेदांता का है तो बेदांता का ये अर्था है कि आप बेद के द्वारा ब्रह्मा को जान नहीं पाते है तो आपको ब्रह्म जानना चाहते हो तो बेद को अंत करना होगा ज्यान को त्यागना होगा ये ज्यानांत है जैसे ओसो कहते थे ज्यानांत ज्यानांत है बेदांत का अर्था क्यानांत ज्यानांत का अर्था है कि आप ज्यान को छोड़ दो जो भी आप बेद में लिखा हुआ सास्रा है में लिखा हुआ जो भी स्लोक है उनको आप पंठा करना याद करना उसकी स्मृति करना वो बात आप छोड़ दो क्योंकि उससे ब्रह्मा का ज्यान नहीं होगा ब्रह्मा का ज्यान तो तभी होगा जब आप सब ज्यान को छोड़ दोगे समस्त ज्यान को छोड़ दोगे और आपके भितर जब ज्यान का पैदा होगा तो आपके भितर जो ज्यान का पैदा होगा वो बाहे ज्यान का अंतगरने से होगा नहीं तो बाइय घ्यान का ही आरोब आपके वितर होगा और आपके मस्तिशका में वही घ्यान परकट होने लगेगा आपका खुद का घ्यान आविश्कृत नहीं होगा तो इसलिए बैदांत बहुत आवस्ञेक बात है और इसको कहते हैं, यह दर्शन है, ब्यदान्त दर्शन, अवे दर्शन शब्द भी अद्वूत है दर्शन का अर्थ जैसे पस्से में psychology, philosophy होती है, तो फिलोसोफिक नहीं है फिलोसोफिक का दर्शन का translate English में आप कर दो, तो उसके लिए अच्छा सब्द नहीं है फिलोसोफी तो तर्क है, लजी के, वो तो फिलोलोजी है, वो तो तर्क सास्र है, फिलोसोफी का अर्थ होता है कि आप किसी बात को चिंतन मरन करके तर्क के द्वारा, बुद्धी के द्वारा कोई एक अनुमान, एक निश्कर्चा आप बनाते हो तो उसको फिलोसोफी कहते है दर्शन का अर्थ है आप तर्क के सहरे नहीं, शुद्ध दर्शन के सहरे, दर्शन का अर्थ होता है आप सिधे ही देख पाते हो उस चीज को, देखना और उसके बारे में बात करना अलग-अलग बात है, फिलोसोफी उसके बारे में की गई बात है, और दर्शन उसके बारे मे बेद को छोड़ो, सिदे ही देखो, डाइडेक्ट आप देखो ग्यान को, अपने वितर जो भरा पड़ा है, जो आत्मा है, जो साची है, उसका आप दर्शन करो, उसका आप चिंतन मत करो, उसका आप कल्पना मत करो, अनुमान मत करो, मतिंगल, बुद्धी का मतिंगल मत करो, आप सिधे ही देखने में लग जाओ, जैसे आँखे सिधे ही देख लिपी है, आँखको किसी चीज को देखने के लिए तर्क का सहरा आवस्यक नहीं है, तर्क का सहरा तो वहीं आवस्यक होता है, जहां आप देखने पाते हो, जैसे आपके आँख अंधी है, आप देखने पात तो आपको तर्क करना होगा चलने में कि कहीं आप किसी से ठक करना खा जाए कहीं गड़े में पढ़ना जाए तो इस हिसाब से आपको सोचना पड़ेगा मगर आखे तो सोचने के आवस्तेक्ता नहीं है तो बेदान्त दर्शन का अर्थ यह है इसको समझ लेना चाहिए और प्रस्थान त्रई कहते हैं, उपनिशद गीता और ब्रह्म सुत्रा, उपनिशद को कहते हैं वो सुरूती मार्ग है, सुरूती प्रस्थान है, गीता को कहते हैं इस्मर्ती प्रस्थान है, और ब्रह्म सुत्र को कहते हैं वो न्याय प्रस्थान है, उपनिशद को कहा वो बन करके ज्यान का अंतर करना है और फिर स्वयन का दर्शन करना है और गीता को कहा वो इस्मर्ती प्रस्थान है उसको इस्मर्ती करना है उसको बार-बार पाश करना है उसको बार-बार ध्यान देना है वो उस बात को तो उसको इस्मर्ती कहा गया इसलिए और ब्रह्मा सुत्र जो बादरायन द्वरा लिखी सर्वस्रिष्ट ग्रंत है उसको कहा वो न्याय प्रस्थान है न्याय का अर्था होता है तर्क बितर्क तो आप तर्क बितर्क के द्वरा तर्क बितर्क को छोड़ना है तर्क बितर्क करना है ताकि तर्क बितर्क को छोड़ दे और सिधे ही दर् ये स्लोक आता है ब्रह्मा सत्यम जगत मिथ्या और इसको संकराचारे ने अपना दर्शन का आधारबुद धारणा बना लिया आधारबुद उनकी जो अध्यात्मे की सार शिच्छा है एक बाक्य में उन्होंने कहा ब्रह्मा सत्यम जगत मिथ्या तो इसके बारे में हम बात कर जिसमें निमबार्क आगे जिसमें मद्वाचारि आगे बहुत सारे आगे तो संकराचारे का जो बात से है और संकराचारे उसमें इस बात को बहुत जोड़ देते थे कि जानों की ब्रह्मा ही सत्ते है और जगत मिथ्या है तो जगत को मिथ्या क्यों कहा गया इस बात हम समझेंगे मिथ्या का क्या अर्थ है मिथ्या का अर्थ है जूट नहीं है असत नहीं है ब्यदान्त में तीन सब्द का उलिक है सत असत और मिथ्या ब्रह्मा जगत को असत नहीं कह गया असत का अर्थ है जो है ही नहीं सत का अर्थ है जो है और इन में तिसरी जो बात है मिथ्या उसका अर् असल में कहें, तो असत जैसी चीज दुनिया में कहीं नहीं होगी, कोई भी चीज असत नहीं होगी, जूट नहीं होगी, हम कहते हैं जूट है ये बात, तो जूट बात हो ही नहीं सकते, हैंने, सच बात ही होगी, जूट बात कैसे होगी, जो है ही नहीं, उसको हम नहीं हे भी कैसे कहेंगे, नहीं हे कहने के लिए भी उसको होना तो पड़ेगा, जैसे आकास है कहते हैं, क्योंगे है, मगर किसी भी चीज को नहीं हे नहीं कहेंगे, जो हे ही नहीं, उसका नाम भी हम कहां से लाएंगे, तो असल में असत जैसी चीज कुछ होती नहीं है, तो क्या होता है, फिर सच ही होता है, और दूसरी चीज होती है, मिथ्या, माया होता है, एक सत्य होता है, एक माया होता है, असत्य कभी भी नहीं होता, तो माया का अर्थ है, माया का अर्थ है कि चीज तो है मगर आपको दुसरी दिखाई देती है, जो है वो दिखाई नहीं देती, illusion, ब्रह्म, माया का अर्थ है ब्रह्म, आपको वो चीज दुसरी दिखाई दी, जैसे है वो इसी दिखाई नहीं दी, उससे भिन्य दिखाई दी, तो वो कहते हैं वो मिठ्य है, माया है, इल्यूजन है, जैसे रसी पड़ी हुए आपको साप दिख गया उसमें, तो वो माया हो गया, क्योंकि आपको रसी रसी नहीं दिखाई दी, आपको रसी साप दिखाई दी, तो इसको कहते हैं यह माया है, भूत होते नहीं, आपने भू दिखाई तो दी न, आपको, साप तो दिखाई तो दिया, भूत तो दिखाई तो दिया, मगर भ्रमबस दिखाई दिया, तो इसलिए इसको माया कहते हैं, और ये संसार जो हमको अनुभब होता है, जो भी जीवन का अनुभब होता है, तू, मैं, ये सारा संसार, जीवन, मरण आत्मा परमात्मा ये वो काम क्रोध लोब जो कुछ भी ये सब चीजें ऐसी नहीं है जैसे हम इसको देखते हैं हम इसको जैसी है वो इसी देखते नहीं उससे भिन्न देखते हैं ब्रह्म के कारण हमको ये अज्ञान होने के कारण चीज भिन्न दिखाई देती है, यह बात है, मिठ्या की बात यह है जएशे लकड़ी को पानी में आप डाले, तो वो तिर्षी दिखाई देगी मगर तिर्षी नहीं है, मगर दिखाई देती है, क्यों दिखाई देती है क्योंकि ये सूरज का किरण जो पानी में रिफ्लेक्षन होके आपके आँख में बिम्ब बनाएगा तो सूरज की किरणों को पानी से आने के कारण किरणे टेड़ी मेनी हो जाएगी तो आपको लकडी भी टेड़ी मेनी दिखाई पड़ेगी मगर सुरज का किरणों का प्रभाह के कारण ये टेड़ी मिनी दिखाए देती है तो हमको ये सारा सिंसार ऐसा ही टेड़ामिला दिखाए देता है क्योंकि हमारी जो देखनें की दृस्टी है वहां पर कुछ दोस है, कुछ अलुजान है परंपरा है, तरक है, धारणा है, तो इनके कारण हम चीज़ों को देखते हैं, ये बात सरल से आप समझें, जैसे एकी ही चीज सबी को अलग-अलग दिखाई दीती है, चीज एकी है, मगर लोग जिन धर्म को मानेंगे, जिन परंपरा को मानके आएंगे, उस हिसाब से वो उन दिखेंगे, जैसे मुस्लिम समाज में पैदा हुआ लड़का है, तो उसने मामा और चाचा की बेटी को देख लिया, तो उसको साधी करने का विचार करेगा, मगर हिंदू समाज में पैदा हुआ लड़का हो, तो उसको देखेगा, तो उसको साधी करने का विचार उसको न उस लड़की से साधी करना धर्म है कि पाप है धर्म भी नहीं है पाप भी नहीं है क्योंकि किसी को लगा धर्म है किसी को लगा पाप है गाय है मुसलिम समाज में वा क्रिशियन समाज में पैदा हुआ तो उस गाय को एक वो खाद्य पदार्था के रूप में देखेगा नगर हिंदू समाज में पैदा हुआ हो तो उसको खाद्य पदार्था के रूप में तो कताई भी नहीं देखेगा तो असल में गाय क्या है जिसने गाई को देखा उसने गाई को जैस्या गाई है वह इसा देखा नहीं उसको तिर्षा देखा आरा टेडा करके देखा उसमें अपने धारणाओं को थोप के उसको देखा तो यह हुआ माया तो इस संसार को हम कहते हैं कि है बास्ताम में यह संसार नहीं है भी नहीं कहिश सकते हैं इसको क्योंकि हमको दिखाई तो दिया गाई हमको खाद्य पदार्थ के रूप में या पुजा करने के रूप में दिखाई तो दिया मगर हमको जो दिखाई दिया वो और असल में जो गाय है वो एक बात नहीं है तो इसलिए हमको जो दिखाई दिया वो माया हो गया वो मिथ्या हो गया वो अज्ञान हो गया हमने कुछ चीज को कुछ चीज देख लिया तो इन में से सबसे गहरी जो बात होगी मैं की सेंटर है और मैं और मेरा भी ऐसा ही मिथ्या है असल में ये मैं जैसा कुछ होता नहीं मगर हमको अपना सरीर देखके अपना मन को अनुभव करके और दुसरों को देखके हम ये मान लेते हैं कि मैं जैसा कुछ होता है और हम अपने को मैं कहते हैं और ये मैं कहेना ये जूट नहीं है क्योंकि हमको अनुभव वता है ना मैं का मगर सच भी नहीं है क्योंकि मैं जैसा कैसे होगा अलग जीवन में कोई भी चीज अलग तो होती नहीं सब जुड़ी हुई होती है जैसे हमारा सरीर है आकास से जुड़ा है बायो मंदल से जुड़ा है अन्न से जुड़ा है पानी से जुड़ा है, धर्ती से जुड़ा है, अगनी से जुड़ा है, तो इस सबी चीजों का combination है हमारा सरीर, तो अलग इसको हम करने सकते हैं, जो बहुत सारे चीजों से जुड़ के बनी हुई है, उसको हम अलग कैसे करेंगे, मगर भूल बस हमने उसको अलग कर लिया, अलग करने का अर्था है, उसको हमने मैं बना लिया, जब इसको मैं बनाएंगे इस सरीर को, तो हमने इसको अलग कर दिया, हमें कहेंगे यह मेरा है, यह तेरा है, मगर यहां न कोई मेरा है, न किसी का तेरा है, सभी कुछ जो है, ब्रमांड एक आपस में जुड़ा हुआ है, ये कहें सभी कुछ परमात्ma हैं उससे अलावा भिन्न कोई भी चीज़ नहीं है, मगर हमको लगता है कि अलग-अलग चीज़े है, हम को जीवननों जो अलग-अलग दिखाई देता है न यही मिथ्या, हमको मैं अलग दिखाई दिता है, तू अलग दिखाई दिता है, पेड अलग दिखाई दिता है, आकास अलग दिखाई दिता है, मगर कुछ भी चीज अलग है नहीं, जैसे एक पेड आप देखते हो, तो पेड की पतियां अलग-अलग दिखाई देगी आपको, आप उसको गि प्रच्छी से नहीं जुड़ा होना चाहिए। यह आख के रोशनी का रिफ्लेक्शन के कारण यह इल्यूजन पईता हुआ हमको लगने लगा कि यह अलग अलग चीज है। यह संसार हमको अलग अलग देखाए देता है। दुसरा आदमी को हम अलग आदमी देखाए देता है। मगर गहरे में देखे वो आदमी और आपका जो शरीर है वो और उसका जो शरीर है एक ही है एक ही है ना एक ही बायो मंडल से आप अक्सिजन लेते हो आप जो अक्सिजन निकालते हो वही अक्सिजन वो लेता है वो जो अक्सिजन फालता है वही आप लेते हो एक ही धरती पर आ लकड़ी पानी में तिरसी दिखाय देती थी, क्यों कि प्रकास के कारण यह जी इना, यह यह मिध्या प्रकास के कारण हुआ, गए्वेच में पानी ने अब्रोध कर लिया, और लकड़ी का जो आपके आँख में चित्र बनना था वो प्रकास आना था वहां से और पानी से तो प्रकास आड़ा टेड़ा करके आया है, तो आपको लकड़ी तिरसी दिखाई देदी, तो ऐसे ही ये चीज़ें अलग-अलग हमको दिखाई देती है, क्योंकि हमारी आँख के कारण है, हमारी आँख में उसका चित्र बनता है, और उसका हाइट भिन्न देशा दिखाई द न यही संसार है, मगर न मैं कुछ अलग है, न तू कुछ अलग है, सभी कुछ जुड़ा हुआ है, यह सत्य है, इसी को कहते हैं यह ब्रह्मा है, ब्रह्मा सत्यम जगत मिथ्या का अर्थ यह यह, कि ब्रह्मा ही सत्य है, अर्थात, ब्रह्मा एक ही है, वही सभी जगह फैला ह वो दो नहीं है, मगर उससे प्रकट हुआ जो प्रकृति है, जो जड़ पदार्थ है, उसका आकार होता है, रूप होता है, आकार और रूप होने के कारण और प्रकास के रिफ्लेक्शन का कारण वो हमारी आँख को अलग-अलग दिखाई देता है, और हम उस भ्रह्म में पढ संसार को संसार बानते है, मगर संसार जैसा कहीं पर है नहीं, कुछ भी अलग भिन्या है नहीं, मगर पदार्थ को हम देखेंगे तो वो अलग दिखाई पड़ेगा, तो इसलिए ब्रह्म पईदा हो गया, आमको अपने को में कहने लगे, तो इसको कहते है, ये मिथ्या है, तो मिथ्या का अर्था हुआ, आपको एक चीज दुसरी जैसी दिखाई दे गई, क्यों? इल्यूजन के कारण, माननेताओं के कारण, प्रकास के कारण, अब कारण भहत होंगे, जो आँख होगी, प्रकास के कारण उसको अलग दिखाई पड़ेगा, और आपका जो मही होगा, वो बिचारों के कारण, आपको अलग दिखाई देगा, यह मन भी एक आँख है, मन में बिचारे हैं, धारणा है, हमने क्या-क्या सुन लिया, क्या-क्या जान लिया, क्या-क्या अपने दिमाग में हमने थोपर लिया, तो उस हिसाब से हम चीज़ाँ को बैख्या करेंगे, जो भी हम बैख्या गरेंगे, जानेंगे, वो सब इल्यूजन पर आधरित होगा, तो मित्रों इसके गहन अध्यान में हम आगे बढ़ते जाएंगे, और नए मित्रों को में शुचना देना चाहता हूँ, आप मेरे पास वो प्राइवेट गाइडेड मेटिटेशन की वीड वीडियोज हैं, अध्यात्म की वो गहन वीडियोज को प्राप्त करने के लिए आप चैट कर सकते हो, उसका नमबर और इसक्रिप्शन में दिया हुआ है,